देखें ये M.A. English पेपर नमबर फर्स्ट है और जहांपर यूनिट फोर ड्रामा सेक्षन है और पहला ड्रामा है बेटिंग फॉर गोड़ट बेटिंग फॉर गोड़ट को लिखा था सैमल बैकेट ने लिखा था अब ये चीज है क्या तो देखें बेटिंग फॉर पैलनमबर प्ले है turp play में कैसा play है तो absurd play है from the theatre of the absurd movement इसको absurd movement के theater में से existence में आया है इती ज़ी can comedy बेटिंग फ़ॉर गोड़ो एक तरह से tragic comedy है जिसमें tragedy और comedy का blending है into acts और इसमें दो act है waiting for Godot में कितने act हैं दो act का play है it is written by Samuel Beckett waiting for Godot को Samuel Beckett ने लिखा but it is first published in 1952 इसको पहली बार published किया गया 1952 में and first performed in 1953 और पहली बार performed किया गया 1923 में introduction of the author Samuel Barclay Beckett was born in 13 April 1906 and died 22 December 1989 Samuel Beckett का जन्म 13 April 1906 भी को हुआ था लेकिन इनकी death 22 December 1989 भी को हुआ he was an Irish nobelist Samuel Beckett एक Irish nobelist थे ड्रेमेटिस्ट थे and short story writer और ये एक short story writer थे हिवाज इनको theater director भी कहते हैं poet भी थे and literary translator और translator भी थे his literary and theoretical work features bleak impersonal and tragic comic experience of life इनकी work में different type के जैसे एक tragic comic experience include होते थे impersonal होते थे और बहुत ही bleak type के होते थे often coupled with black comedy and nonsense generally इनके work में comedy और nonsense foolishness हुआ करता है character of the play अब यहाँ betting for godet में कौन-कौन से character है तो पहला character है व्लादमीर या ब्लादमीर ब्लादमीर one of the two main characters of the play जैसे देखिए इस play में दो main characters हैं ब्लादमीर और एस्ट्रोजन तो ब्लादमीर one of the two main characters of the play ये एक main characters में से एक है एस्ट्रोजन calls him दीदी और एस्ट्रोजन ब्लादमीर को दीदी कहके बुलाता है and the boy address him as Mr. Albert और जो लड़का होता है उसको Mr. Albert के नाम से address करता है उनको बुलाता है he seems to be the more responsible and mature of the two main characters दोनो main characters में से ये कुछ जादा ही responsible और mature दिखाई पड़ता है लगता है next character estrogen estrogen the second of the two main characters estrogen जो है दो main characters में से दूसरा वाला है ब्लादमीर calls him गोगो ब्लादमीर उसको गोगो कहते हैं ब्लादमीर estrogen को गोगो कहता है और estrogen ब्लादमीर को दीदी कहता है he seems big estrogen बहुत कमजोर दिखाई देता है and helpless और आसाहय आलबेज looking for ब्लादमीर's protection और इतना आसाहय दिखाई देता है कि हमेशा ये ब्लादमीर के protection में रहना चाहता है he also है जाब poor memory और estrogen के पास एक poor memory है means estrogen थोड़ा कम दिमाक वाला है ब्लादमीर के comparison में पोजो, he possesses by the spot where ब्लादमीर and estrogen are betting and provides a diversion ये जो है पोजो उस राष्टे से होकर गुजरता है जहां पर ब्लादमीर और estrogen बेट कर रहे होते हैं गुड़ट का और वहां से इनको एक diversion प्रोवाइड होता है in the second act, second act यहीं से सुरू होता है he is blind, second act में पोजो जो है blind हो जाता है and does not remember meeting ब्लादमीर and estrogen the night before और जो है मतलब वह भूल जाता है उसे याद नहीं रहता है कि एक रात पहले ब्लादमीर और estrogen से पोजो मिला था और पोजो जो होता है पोजो के साथ में गुलाम होता है जिसका नाम है लकी next लकी पोजो का गुलाम है पोजो का स्लेब है who carries पोजो का गुलाम है और पोजो के बैग को लिए रहता है एंड इस्टूल और उसके लिए इस्टूल ले रहता है इन एक्ट फर्ष्ट पहले एक्ट में इन्टर्टेंस बाइ डांसिंग अंड थिंकिंग लकी जो है डांस करके और सोच कर कई सारी बातें बताकर बाकी सारे लोगों का इन्टर्टेंमेंट करता है इन्टर्टेंस बाकी सारे लोगों को लेकिन एक्ट सेकंड में लकी जो है लकी को एक डंब यनकी गुंगे की रूप में दिखाया गया है नेक्स्ट है आपका वाई ये लड़का जो है जैसे दो ही एक्ट हैं दोनों एक्ट के लास्ट में कि ब्लादमीर और एक्ट रूजन को ये इन्फॉर्म करने के लिए आता है ये गॉड़का बिल नॉट बी कमिंग डेट नाइट कि गॉड़का उस रात आज रात नहीं आने वाले है इन दा सेकंड एक्ट और सेकंड एक्ट में कि वो इस बात को कहता है कि कल मैं नहीं आया था और वही बात रिपीट कहता है कि गॉड़का आज भी नहीं आने वाले है गॉड़ट वो आदमी है जिसका इंतिजार ब्लादमीर और एस्ट्रोजन कर रहे होते हैं अनेंडिंगली गॉड़ट नेवर अपेर्स इन दा प्ले और प्ले में गॉड़ट कभी अपेर नहीं होता है ना तो शुरू में ना ही एंड में इसका नेम और यह जो करेक्टर इसको जनरली गॉड़ से रिफर किया गया है मैं इन से आपर यह बताया गया है कि हर आदमी को एक गॉड़ट का इंतिजार रहता है हर आदमी सोचता है कि कोई आएगा और जिसके आने से उसकी लाइप अच्छी हो जाएगी अब नेक्ष्ट देखें समरी समरी आप दपले यानि कि बेटिंग फॉड़ट का समरी क्या है बेटिंग फॉड़ट इस ट्रांसलेटेड प्रॉम बैकेट्स ओन फ्रेंच स्क्रिप्ट इन अटेंडेंट गॉड़ट गॉड़ट और बेटिंग फॉड़ट यह जो है बैकेट के खुद के फ्रेंच स्क्रिप्ट इन अटेंडेंडेंट गॉड़ट का एक ट्रांसलेशन फॉर्म है एक्चुलिए बेटिंग फॉर गोड़ोट को सबसे पहले फ्रेंच स्क्रिप्ट जिसका नाम इन अटेंडेंट गोड़ोट की रूप में लिखा गया फिर इसको ट्रांसलेट किया गया और तब इसका नाम रखा गया बेटिंग फॉर गोड़ोट ये जो play है ये दो दोस्त से शुरू होता है ब्लादंीर और एस्ट्रोजन दो दोस्त से ये play सुरू होता है जो की road के side में गोड़ोट का बेट करती है estrogen struggles to remove his boards estrogen वो अपनी boards को remove के लिए मतलब उसकी boards remove के लिए वो estrogen struggle करता है means estrogen की जो to remove his boards his boots estrogen कहता है कि वो अपने जूते को निकाल दे मतलब estrogen अपने जूते को नहीं निकाल पा रहा है और वो उसको निकालता है बूर्ट से यहां पर estrogen अपने जूते को निकाल रहा है ब्लादमीर आस्क से हिम और ब्लादमीर उससे कहता है Has he ever read the Bible? क्या उसने कभी Bible को पढ़ा है estrogen says he remembers some colored maps of the holy land estrogen कहता है हाँ उससे कुछ याद है कि Bible में कुछ holy land के colored maps है ब्लादमीर टेल्स हिम अबाउट टू थीप्स ब्लादमीर अब उससे दो चोरों की बारें बताता है along with Jesus crucified जिनको Jesus के ही साथ में फांसी के सजा दे गई थी दे दे गई थी one of the Gospels says और Gospels में से एक कहता है that one of the Thieves was saved कि उन दोनों चोरों में से एक चोर बच गया था ब्लादमीर wonders if this is true लेकिन ब्लादमीर को बड़ा आशर है पतनी ये सही भी है या नहीं है एस्ट्रोजन wants to leave but ब्लादमीर reminds him that they have to bet here for Godot एस्ट्रोजन वहां से जाना चाहता है लेकिन ब्लादमीर उसको याद दिलाता है कि हम लोग गोड़ोट का बेट कर रहे हैं हम लोग गोड़ोट का बेट करने के लिए यहां पर आए हैं ब्लादमीर एंड एस्ट्रोजन debates whether they are in right place ब्लादमीर और एस्ट्रोजन इस बात पर चर्चा करते हैं क्या वे सही जगए पर हैं and whether it is the right day for Godot to come और क्या ये सही समय है कि जब Godot आएंगे एस्ट्रोजन falls asleep बात करते करते हैं एस्ट्रोजन सो जाता है and ब्लादमीर immediately wakes him saying he was lonely without him और ब्लादमीर कहता है कि वो जाग जाए उसे जागने के लिए कहता है क्योंकि अगर वो सो जाएगा तो जब वो सो जाएगा तो ब्लादमीर अकेला हो जाएगा एस्ट्रोजन starts to tell about his dream एस्ट्रोजन अब अपने सपनों के वारें बताना सुरू कर देता है बट ब्लादमीर angrily stops him लेकिन ब्लादमीर गुसे से उसको रोक देता है और उससे कहता है कि अब जो है हम लोग को रात यहीं गुजारनी है अभी इसी समय यहाँ पर दो और आदमी इंटर करते हैं एक तो पोजो होता है और दूसरा उसका गुलाम लखी होता है is on his way to the market to sell his slave lucky और वे जो हैं जा रहे होते हैं मार्केट में अपने slave lucky को sell करने के लिए he pauses for a while to converse with ब्लादमीर and estrogen और वे pauses मलब रुखते हैं यह पोजो वहाँ पर रुखता है थोड़ी देर ब्लादमीर और estrogen से बात करने के लिए थोड़ी देर वहीं पर रुखता है lucky entertains lucky इन लोग को entertain करवाता है entertainment करवाता है enjoy करवाता है and they by dancing and thinking और नाच कर और कई-कई एक लंबी speech देकर जो है वो इन लोग का entertainment करवाता है and pojo and lucky leave और इसकी बाद pojo और lucky चले जाते हैं यहीं पर मतलब कुछ और कहानी होती है कि बाद में पूशता है कि लखी ने अपने बैग लखी ने बैग को हाथ में क्यों पर रखा है अगर उखड़ा तो जमीन में भी रख सकता है तब pojo कहता है कि मेरे पास कई slave है और अगर यह ऐसा कर देगा तो इसको ऐसा लगेगा कि यह अपनी एक अलग पहचान बनाना चाहता है slave में से इसलिए यह बैग को मेरे respect में हाथ में ले रखा है अप्टर pojo and lucky जब pojo और lucky चला गया अब वो आई इंटर्ज तबीक लड़का आता है and tells bladmir और bladmir को बताता है that he is a messenger of godad कि वो godad का messenger है he tells that godad will not be coming tonight और वो godad से कहता है sorry वो लड़का कहता है bladmir और estrogen से कि godad आज की रात नहीं आने वाले है and that he will surely come but that he will surely come लेकिन वो जो है आएंग जरूर लेकिन आज रात को नहीं आने वाले है surely come tomorrow वो कल आएंग को नहीं आएंगे bladmir asks him some questions bladmir अब उनसे कुछ questions पूछता है about godad godad के बारे में bladmir अब उससे कुछ questions पूछता है and the boy departs और लड़का चला जाता है after his departure जब वो चला जाता है bladmir and estrogen decides to leave the bladmir और estrogen वो भी चले जाने का decide करते but they do not move as the curtain falls लेकिन वो नहीं जाते हैं जैसा कि पर्दा गिरता है लेकिन वो वहीं रहते हैं मलब नहीं जाते हैं the next night अगले रात को bladmir and estrogen again meet near the tree bait or godad अगली रात को bladmir और estrogen फिर से वहीं पर दिखाई देते हैं जहां पर वो गड़ोट का बेट कर रहे होते हैं lucky and pojo enter again lucky और pojo फिर से आता है वहां पर and this time pojo is blind और इस बार pojo अंधा हो चुका है and lucky is dumb और lucky बहरा हो चुका है pojo does not remember meeting the two men night before और pojo ऐसा pojo को याद नहीं है कि वो एक रात पहले इन दोनों आदमियों से मिले थे estrogen also does not remember anything the night before estrogen को भी एक रात पहले वाली जो भी कहानी हुई थी मतलब वो पहले वाली रात के बारे में कुछ याद नहीं है bladmir tries to remember him bladmir उसे याद दिलाने का प्रयास करता है pojo and lucky live और अब क्या होता है pojo और lucky चले जाते हैं अच्छे यहाँ पर भी कुछ कहानी होती है कि जब यह याद दिलाता है bladmir वो कहता है कि estrogen से कि याद करो कि पिछली रात को कल तुमको जो है लकी ने एक लात मारी थी तब इसे कुछ याद आता है और जो है ये pojo और चुंकि pojo blend हो चुका था लकी डंब हो चुका था तो यहाँ पर होता क्या है इन लोग की आपस में एक टकराव हो जाता है और जिसे सब एक दूसरे को उपर गिर जाते है और थोड़ा यहाँ बहुँ ज़दा कॉमिक सीन हो जाती है और यहीं पर बलादमिर और एस्ट्रोजन एक दूसरे को गाली भी देते हैं मेंस एपसर्ड पले तो है ही अब इस तरह से पोजो और लकी लीप पोजो और लकी चले जाते हैं बलादमिर और एस्ट्रोजन अब बेट करते हैं अप्टर सम टाइम कुछ समय के बाद दबवाई इंटर्स लड़का आता है और फिर से कहता है बलादमिर डैट गोड़ोट बिल नाट भी कम कि बलादमिर गोड़ोट आज नहीं आएंगे इंटर्istes that he did not speak to बलादमिर यस्टिरडे और वो कहता है कि वो कल जो है बलादमिर से नहीं बोला ठहला मतलब वो लड़का कहता कि कल मैंनी कल तो मैं नहीं आया था after he leaves और ऐसा बोलकर कि आज वो नहीं आएंगे कल आएंगे ऐसा बोलकर वो लड़का चला जाता है estrogen and Vladimir decide to leave estrogen और Vladimir भी चले जाने का decide करते हैं and again they do not move as the curtain falls ending the play और फिर से वो नहीं जाते हैं जासकि दिखा दिया गया है कि play के end में परदे को गिरा दिया जाता है लेकिन यह bloodmere और estrogen नहीं जाते हैं वहीं परबेट कर रहे होते हैं इसे के साथ में यह end होता है यह play यहां की themes क्या है? बेटिंग और गॉड़क की themes है importance of hope यानि की hope का importance दिखाए गया sufferings को दिखाए गया, absurdity को दिखाए गया difference in human race, human race में difference को, relationship को, existant realism को meaningless, nothing to be done meaningless society को दिखाए गया कि जिनके पास करने के लिए कुछ नहीं है इसलिए तो यह absurd play मानी जाते है आयोप यह चीज समझ में आ गया तो यह था आपका betting for go dot ओके, thank you अज के लिए इतना ही रखते हैं मुलिए आपका यह पाला सब झाते हैं झाल झाल